हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel chemistry with car. आज के लेक्चर में हम देखेंगे रिएक्शन ऑफ ALKYNE का सेकंड रिएक्शन HYDROHALOGENATION. हमने पढ़ा था एल्कीन का HYDROHALOGENATION, अब पढ़ रहे हैं ALKYNE का। अगर कोई ALKYNE हो R C triple bond C R, इसको अगर एच एक्स के साथ रिएक्शन करा दें, एच एक्स का एक मोल देंगे तो ये बॉन्ड टूटेगा और यहाँ पे जुड़ जाएगा C H double bond C X R. अगर एच एक्स का दूसरा मोल देंगे तो एच एक्स का दूसरा मोल जुड़ जाएगा इस डबल बॉन्ड पे R C H two C X two R. Important ये है कि इसमें जेमिनल डाईहैलाइड बनता है, जेमिनल डाईहैलाइड बनता है, मतलब एक हैलोजन जहां पे जाता है उसी कार्बन पे दूसरा हैलोजन जाता है। क्यों ऐसा होता है तो देखते हैं मैकेनिज्म। और एक और चीज जो एक्सप्लेनेशन हमने पिछले लेक्चर में दिया था कि अगर इसका एक मोल लोगे तो ऐसा नहीं होगा कि इसका कुछ पोर्शन इसमें चला जाएगा और कुछ रिएक्ट ही नहीं करेगा। इसका एक मोल लोगे तो यहां पे सबका सब आ जाएगा, जब एक मोल और लोगे तो ये इसमें जाएगा। मतलब जब तक ये पूरा खत्म नहीं हो जाएगा, जब तक ये पूरा इसमें कंज्यूम नहीं, जब तक ये पूरा इसमें कन्वर्ट नहीं हो जाएगा, तब तक ये रिएक्शन आगे नहीं बढ़ेगा, क्योंकि रिएक्टिविटी जो होता है इस, इस ALKYNE से इसका रिएक्टिविटी कम होता है। एल्कीन का ALKYNE से रिएक्टिविटी ज्यादा होता है, पिछले लेक्चर में हमने बताया था एल्कीन का ALKYNE से ज्यादा रिएक्टिविटी होता है, लेकिन इस एल्कीन का नहीं, इसमें हैलोजन लगा हुआ है इसलिए इसका रिएक्टिविटी इससे कम होता है। तो जब तक ये रहेगा तब तक ये रिएक्ट नहीं करेगा। मतलब अगर इसका एक मोल है तो इसका पूरा एक मोल खत्म हो जाएगा तभी रिएक्शन आगे बढ़ेगा। चूंकि इसका एक मोल लिए हो और इसका भी एक मोल लिए हो तो ये जब तक खत्म होगा तब तक तो ये भी खत्म हो जाएगा, तो रिएक्शन यहीं पे रुक जाएगा। बट अगर इसका एक मोल और इसका दो मोल लेते हो तो पहले इसका, इसका एक मोल इसके एक मोल के साथ रिएक्ट करके जब ये खत्म हो जाएगा, सब इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, तब इसका एक्स्ट्रा एक मोल जो था वो इसके साथ रिएक्शन करके आगे बढ़ेगा। मतलब तुम्हारी मर्जी, तुम रिएक्शन को यहां भी रोक सकते हो और यहां भी रोक सकते हो। अब हम इस बात पे आते हैं कि जेमिनल डाईहैलाइड कैसे बनता है। तो देखो मैकेनिज्म, देखो जो आर है, सी है, ट्रिपल बॉन्ड सी आर, इसका रिएक्शन हम करा देते हैं किसके साथ, थोड़ा अनसिमेट्रिकल एल्कीन ले लेते हैं तो इसे कुछ ज्यादा बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसका अगर हम रिएक्शन कराते हैं एच एक्स के साथ तो बताओ H plus double bond triple bond पे जाएगा, R C H double bond C H plus, एक ये कार्बोकेटायन बनने का पॉसिबिलिटी है और एक कार्बोकेटायन बनने का पॉसिबिलिटी है R C H double bond C H two plus. ऊपर वाला कम स्टेबल है, नीचे वाला ज़्यादा स्टेबल है, इसका प्लस आई इसको स्टेबलाइज करेगा, इसलिए नीचे वाला बनेगा। और उसके बाद कौन अटैक करेगा इस पे, इस पे अटैक करेगा कौन, एक्स माइनस। यहाँ जो एक्स माइनस निकल गया था ये अटैक करेगा इस पे, एक्स माइनस अटैक किया, देखो क्या बन गया, R C H X double bond C H two, ठीक है। इसके बाद अब देखो इसको अगर एच एक्स के साथ रिएक्शन कराते हैं, फिर से ये डबल बॉन्ड, ये पाई बॉन्ड यहाँ से H plus लेगा, तो H plus इस कार्बन पे भी ले सकता है और इस कार्बन पे भी ले सकता है। अगर इस कार्बन पे लिया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज, और इस कार्बन पे लिया तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज। देख लेते हैं ये सी एच सी, सी, यहाँ पे क्या कुछ गड़बड़ हुआ है क्या, सी एच एक्स, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे एच कैसे आया, गड़बड़ है गड़बड़ है। देखो यहाँ पे एच नहीं होगा, ये होगा, है ना, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक्स रहेगा बस, है ना। अब देखो आ, एक दो तीन चार, हाँ चार बॉन्ड हो गया ना। H plus, H plus यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज, H plus यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज, मतलब सी एक्स यहाँ पे लिख देते हैं C X plus C H three, या तो ये बनेगा या बनेगा R C X H C H two plus, ये दोनों में से कोई कार्बोकेटाइन बनेगा, इसके साथ इसका रिएक्शन होगा और एक्स माइनस निकल जाएगा, एक्स माइनस निकल गया, ये दोनों में से कोई बनेगा। थोड़ा जगह कम रहने के कारण दिक्कत हो रहा है, इसको हम थोड़ा फ्रेश बनाते हैं, ध्यान देना जरा। यहाँ पे x minus निकल गया और कार्बोकेटाइन दो बना है, कौन कौन यहाँ पे बनाते हैं देखना, R C X plus C H three, एक ये कार्बोकेटाइन बनेगा और एक बन सकता है R C X H C H two plus. इस दोनों में ऊपर वाला ज्यादा स्टेबल है, मोर स्टेबल है, नीचे वाला लेस स्टेबल है, लेस स्टेबल है। क्यों? क्योंकि इस हैलोजन का जो लोन पेयर है ये रेजोनेंस करके एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना देगा जिसमें सारे एटम का ऑक्टेट कंप्लीट रहेगा, ठीक है, जबकि इसमें ऐसा कोई रेजोनेंस नहीं हो रहा है, इसलिए ये नहीं बनेगा या ये बहुत कम बनेगा, मेजर प्रोडक्ट इसी से बनेगा। जब ये बना इसका मतलब है कि यहां से कौन बनेगा, R C X plus C H three. अब बताओ यहां पे अगर ये बना तो एक्स माइनस इस पे अटैक करेगा, जहां पे हैलोजन था जिस कार्बन पे उसी कार्बन पे दूसरा हैलोजन आया, मतलब क्या बन जाएगा बताओ, जेमिनल डाई हैलाइड। समझ में आया? जेमिनल डाई हैलाइड। अगर हम बात करें तो पहला जो एच एक्स का एडिशन था, वो पहला जो एच एक्स का एडिशन था वो मार्कोनिकोव था या एंटी मार्कोनिकोव। एच कहां जुड़ा था? जहां हाइड्रोजन पहले से ज्यादा था, यहां हाइड्रोजन एक, यहां हाइड्रोजन एक भी नहीं, तो जहां हाइड्रोजन पहले से ज्यादा था वहीं पे हाइड्रोजन आया, तो पहला मार्कोनिकोव एडिशन है। और दूसरा, दूसरा भी मार्कोनिकोव एडिशन है। फिर दूसरा जब एच एक्स जुड़ा कहां पे, जहां पे हाइड्रोजन पहले से ज्यादा था वहीं पे हाइड्रोजन आया, मतलब दो बार Markovnikov addition of H X हुआ है। ठीक है, क्या हुआ है? दो बार Markovnikov addition of H X. ठीक है, बढ़ते हैं थोड़ा आगे, हटा रहे हैं इसको, पॉज करके फटाफट लिखो। चलो एक क्वेश्चन लिखते हैं। कुछ क्वेश्चंस हमने फ्रेम किया है तो हम उसकी बात कर लें पहले। एक क्वेश्चन है, इसको दे दो excess N A, N A N H two, of course liquid ammonia क्या बनेगा, और जो भी बनेगा उसको फिर से दे दो H, H B R excess, तो ये बन जाएगा C C L four solvent. बताओ वहां पे क्या होगा। इसके बाद, इसके बाद C H three C triple bond C H, इसका करा दो रिएक्शन एक्सेस एच बी आर के साथ, और फिर कराओ रिएक्शन 1 मोल एच बी आर के साथ। Then, आ, इसके बाद एक क्वेश्चन और लिखते हैं, पहले ये दोनों को हम कर लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चंस लिखते हैं। जरा ध्यान देना, एक्सेस N N H two, यहां से एच, यहां से बी आर, यहां से एच, यहां से बी आर, क्या बन जाएगा?
इसको जब एच बी आर एक्सेस देंगे तो जहां पे बी आर आएगा वहीं पे फिर से बी आर आ जाएगा, ये बन जाएगा, ठीक है। और ये देखो ये सर्कल और इसमें मत कंफ्यूज होना, ये दोनों एक ही चीज है, हमने यहाँ सर्कल यहाँ पे ऐसे बना दिया और दोनों जगह एक ही चीज है। अब जरा गौर करो, एच बी आर अगर एक्सेस देंगे तो दो बार मार्कोनिकोव एडिशन होता है, जहां पे हाइड्रोजन है वहीं हाइड्रोजन जाएगा, यहां पे एच जाएगा, यहां पे बी आर जाएगा, फिर यहां पे एच जाएगा, फिर यहां पे बी आर जाएगा। अभी तो हमने बताया था C H three B R B R and C H three, यही होगा। अगर एक मोल एच बी आर देंगे तो एक ही मोल एच बी आर लग के रिएक्शन रुक जाएगा, ये बनेगा, ठीक है। मार्कोनिकोव, मार्कोनिकोव एडिशन हो रहा था, मैकेनिज्म से हमने देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए इसको हमको साफ करना पड़ेगा बोर्ड को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एक है C H three C H two, हाँ देखो हमने देखा कि C H three C H triple bond, sorry C H three क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है, सी एच थ्री नहीं नहीं देखो क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है, C H triple bond C H, अगर इसका हम एक्सेस एच बी आर दे दें क्या बनेगा, तुमको तुम बना लोगे कहीं पे भी, ये क्या हो जाएगा, बी आर बी आर हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम इधर C H three C triple bond C H लिखते हैं तो इसका अगर सेम रिएजेंट देते हैं एक्सेस में तो क्या बनेगा, बी आर बी आर बनेगा। और अगर हम इधर लिखते हैं सी एच थ्री, इधर सी ट्रिपल बॉन्ड सी और इधर भी सी एच थ्री लिखते हैं एक्सेस एच बी आर, क्या बनेगा, बी आर बी आर। और अगर हम एक तरफ एम ई देते हैं सी ट्रिपल बॉन्ड सी और एक तरफ ई टी देते हैं excess H B R excess H B R, तो क्या होगा, यहां पे मिक्स्ड प्रोडक्ट बनेगा, यहां पे मिक्स्ड प्रोडक्ट बनेगा, क्योंकि यहां का कार्बोकेटाइन और यहां के कार्बोकेटाइन में स्टेबिलिटी में डिफरेंस बहुत ज्यादा का नहीं होगा, इसलिए यहां पे मिक्स्ड प्रोडक्ट बनेगा। मतलब बनेगा एक दो तीन चार, यहां पे बी आर, यहां पे बी आर, इधर ई टी था, इधर ई टी था और यहाँ एम ई था, ये बनेगा या बनेगा, ये दोनों का मिक्सचर बनेगा, यहाँ पे बी आर, यहाँ पे बी आर, इधर ई टी और इधर एम ई, ठीक है। तो ये था HYDROHALOGENATION. एक क्वेश्चन और देखेंगे और बढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमने पेरोक्साइड इफेक्ट भी दिखा था, देखा था एल्कीन के केस में। एक क्वेश्चन लिखते हैं हम, सी एच थ्री, क्वेश्चन है C H three C H two C H two C H three C H two C triple bond C H, ये है। अब जरा देखो, इसको अगर हम दे दें एच एक्स का एक मोल, एच एक्स का एक मोल और दे दें परऑक्साइड, परऑक्साइड, तो क्या होगा? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता था, एंटी मार्कोनिको प्रोडक्ट बनता था, जहां पे हाइड्रोजन कम होता था वहां पे हाइड्रोजन जाता था। इसका मतलब बनेगा C H three C H two C, C B R double bond C H two, ये बनेगा। इसके बाद इसको दे दो एच, एच एक्स दिए हैं तो वहां एच बी आर कैसे कर दिए, यहाँ पे एच बी आर कर देते हैं, है ना, और यहाँ पे भी कर देते हैं एच बी आर, ठीक है। तो ये इनफैक्ट क्या हुआ, एंटी मार्कोनिको प्रोडक्ट बना कि मार्कोनिको प्रोडक्ट बना? गलती कर दिए तो मार्कोनिको प्रोडक्ट हमने बना दिया। एच बी आर के केस में परऑक्साइड होता था तो क्या बनता था, एंटी मार्कोनिको प्रोडक्ट बनता था। मतलब ये हो गया कि यहां पे आ जाएगा बी आर, रुको इसको फिर से लिखते हैं, अगर तुमको याद नहीं है तो तुम एल्कीन वाला HYDROHALOGENATION जाके देख सकते हो। एच टू सी इधर क्या हो जाएगा, H double bond C H B R, peroxide के कारण ऐसा हुआ है। इसका एक ही मोल दिए थे इसलिए इतने पे रिएक्शन रुकेगा। इसके बाद अगर एच बी आर दे दिए तो अब बताओ परऑक्साइड इस बार नहीं है तो H plus यहाँ पे जाएगा, क्योंकि यहाँ का पॉजिटिव चार्ज बी आर के लोन पेयर से स्टेबलाइज होगा, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, उसके बाद बी आर माइनस यहाँ पे अटैक करेगा, बन जाएगा C H three C H two C H two and C H B R two, है ना। लेकिन अगर तुम डायरेक्ट इसको एक्सेस एच बी आर दे दो तो क्या बनेगा, Markovnikov addition of H B R होगा, एक C H three C H two C B R two and C H three, ये बनेगा। मतलब पहले परऑक्साइड दे दो तो एंटी मार्कोनिकोव हो जाएगा, उसके बाद परऑक्साइड ना भी दो केवल एच बी आर दो तो जहां पे बी आर था वहीं का पॉजिटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होगा इसलिए वहीं पे बी आर आएगा। और अगर डायरेक्ट तुम परऑक्साइड ना दे के एक्सेस एच बी आर दे दो तो शुरू में भी एंटी मार्कोनिकोव और फिर से एंटी मार्कोनिकोव, दोनों बी आर यहाँ पे आएगा, है ना। तो बी आर को टर्मिनल पे लाना है या नॉन टर्मिनल पे लाना है, इस तरह से हम मैनेज कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये था HYDROHALOGENATION of ALKYNE, HYDROHALOGENATION of ALKYNE JEE advance NEET level का। हालांकि इसके ऊपर का लेवल का भी बहुत कुछ इसमें है जिसको हम इग्नोर कर रहे हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी के लिए इतना ही। Thank you.